हेलो दोस्तों स्वागत आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल लक्ष बोडिक ज्यांपर तो दोस्तों यह साइंस के पहले चेप्टर का लाश्ट टॉपिक होने वाला है ठीक है जिसमें धातु वायू की अक्सिजन वायू की अक्सिजन कमा नमी या अन्य रासायनों से धीमी अभिक्रिया द्वारा धीमे धीरे नश्ट होती जाती है क्या कहलाती है संचारण कहलाती है तो संचारण क्या होता है आप देखे होंगे कोई जो लोहे की वस्तु होती है अगर उसको बाहर रख दिया जाता है ठीक है जैसे छक पर होगे खुले में रख दिया जाता है तो वहाँ पर क्या होता है वह जो लोहे की वस्तु होती है वह आ यूँकि अभिक्रिया उस लोहे के साथ हो जाता है जिसे जंग धीरे-दीरे वो धीमी अभिक्रिया होते है तो उसे क्या कहते हैं संचारण कहते हैं। लोहे पर जंग लगना, चांदी के आभूसणों पर काली परत का जमना इत्यादी, बहुत से ऐसे उदारण है, तो लोहे पर जो जंग लगता है, तो उसे जो अभिक्रिया होती है, उसे ही संचारण कहते हैं, उसी प्रकार चांदी के आभूसणों पर जो काली परत चड़ जा है इससे बचने की उपाय क्या क्या है तो लिखा गया कि संचारण को धात्वों पर पेंट करके मिस्रित धातू बना कर या अन्य धात्वों की पर्त चढ़ा कर रोका जा सकता है जिसे लोहे पर जंग लगता है तो हम क्या करेंगे जंग से बचाना होगा तो उसको हम पेंट कर देते हैं जिससे वो बच जाता है तो ये बचाने का उपाय है तो पेपर में ये भी पुछ देता है कि उसको रोकने के कौन-कौन से उपाय हैं उसको कैसे रोक सकते हैं तो उसको धातों पर पेंट करके रोक सकते हैं मिस्रित धातू बना करके रोक सकते हैं या अन्य धातों की पर्त चड़ा कर उसे रोका जा सकता है, ठीक है, तो इतना चीज कम से कम आपको संचारण के बारे में पता होना चीज, संचारण क्या होता है, इसके उदाहरण क्या है, और इसको कैसे रोका जाता है, आप दूसरा जो टॉपिक है, वह है विक्रित गंधिता, ठीक है, अब वि तो तो जैसे खराब होता है उनकी जो क्रियाएं होती हैं बस उसी को विकृत गंदिता कहते हैं ओधारण में क्या हो सकता है जिसे पानी तथा पनीर खुला रखने पर विक्रित गंध देने लगते हैं अगर इन्हें खुला में हम रख दे गए एक से दो दिन बाद क्या देने लगते हैं गंध देने लगते हैं तो यही कहलाता है विक्रित गंधिता अब विक्रित गंधिता को भी हम कैसे रोक सकते हैं तो विक्रित गंधिता को भी रोकने का दो तीन उपाय होता है जैसे पहला खादे पदार्थों को वायू रोधी पात्रों में रखना ठीक है खादे पदार्थों को वायू रोधी पात्रों में रखना निम्नताप पर पक्टे हुए खाने का प्रसीतन और तीसरा क्या है खाते पदात जैसे आलू चिप्स इत्यादी की पैकिंग में आक्सीजन को हटा कर उसके अस्थान पर नाइट्रोजन गैस भर देते हैं अब देखें होंगे जो आप कुरकुरे खाते प्लाश्टिक में जो होता है चिप्स हो गया तो उसमें क्या होता है उसमें नाइट्रोजन गैस भरा होता है तभी वो खराब नहीं होता है तो अगर वहाँ पर आक्सीजन रहेगा तो वो खराब होगा है क्योंकि वहाँ पर आक्सीकरण हो जाएगा तो इसलिए नाइट्रोजन गैस वहाँ पर भर देते हैं तो ये रोकने का उपाय होता है विक्रित गंदिता को, तो विक्रित गंदिता का परिभासा, उदाहरण और रोकने के उपाय, इसमें भी आपको तीन चीजे पता होना चीए, तो ये साइंस के पहले चेप्टर का लाज्ट टॉपिक था, इसके बाद अब प्रश्न उत्तर देख लीजे, अगर आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छा नमबर लाना चाहते हैं, तो आपको सुरू से पढ़ना पड़ेगा, ठीक बचों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद,